एक खुला पत्र ओपन लेटर अर्विंद केजरिवाल जी के नाम पर रिलीज कर रहा हूं प्रश्टा चार से लड़ना सच के लिए अड़ना आप से ही सीखा था जिस गुरू से धनुषबान चलाना सीखा आज उसी पर तीर चलाने हैं मन बहुत भारी है पर चुप रहना असंभव है जिन अर्विंद केजरिवाल को देख देख कर ये सब सीखा आज उन्हीं अर्विंद केजरिवाल से अपने जीवन का सबसे बड़ा युद्ध लड़ने से पहले आशिरवाद मांगने के लिए ये पत्र लिख रहा हूं आपने छल, कपट, जूट और घ्रष्टाचार का एक चक्यव्यू बनाया है मैं उसको तोड़ने निकला हूं एकदम अकेला खुदी मुझरिम, खुदी जज और खुदी गवा बनेंगे आजा पिधान सबा के अंदर मुझे एबात मालुम है, खुद के लिए तालियों और मेरे लिए गालियों के बीच बस इतना ध्यान रखिएगा, मैं आपकी हर चाल को जानता हूं आईए लड़ते हैं चुनाओ, हैं आप में हिम्मत जनता का सामना करने की, पुर्सी जाने का अगर आपको डर है, तो बिना इस्तीफा दिये, करावन नगर की सीट से मेरे सामने चुनाओ लड़ लीजिए, मैं इस्तीफा देने के लिए तैयार हूं और जनता के साथ का आपको भरोसा है, तो अपनी नई दिनली की सीट से चुनाओ लड़ लीजिए, मैं आपके जवाब का इंतजार कर रहा हूं क्योंकि इनकी जितनी इंट्रीज है, उसमें घपले है, घोटाले है, और उसको देने की सिति में है, नहीं लाग बार बार इंवेस्टिगेशन के लिए इनको बलाया जा रहा है, और वो इसको डिनाई कर रहे है, पोप्रेट नहीं कर रहे है, तो मेरा याद, जाने का यही कि जब इस प्रकार से कोई राजनितिक पार्टी सम्भिधार को कानून को अपने हाथ में ले रही है, तो फिर ऐसे पार्टी को माननेता रहने का कोई और जित है क्या, हम एलेक्षन कमिस्ट जाएगे, क्योंकि हम ऐसा लूट करने की छोट किसी भी राजनितिक पार्टी को आएब नेदे सकतिक